तो हमारा आज का टॉपिक है psychic ability with cord cutting. तो ये दो शब्द हुए, आ, आ, जिनके भी ऑडियो ऑन है प्लीज आप ऑफ रख सकते हैं, जब बोलने की बात आएगी तब आप लोग ऑन रख सकते हैं।
नमस्ते। मैं स्टार्टिंग में नमस्ते खाली किया है, बाकी और
अच्छा अच्छा, प्रमोद जी आप हैं, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, मुझे समझ में सुनाई नहीं दिया, तो मुझे लगा कि किसी की आवाज आ रही है तो I thought. बहुत बहुत नम, नमस्ते, धन्यवाद। So psychic ability with cord cutting, ये दो आप बोल सकते हैं दो डिफरेंट टॉपिक्स हैं, राइट? और ये दो टॉपिक्स को एक साथ जोड़ा गया एक तरह से, क्योंकि आ, अब जोड़ा गया है तो इसका मतलब कि वहां पे कुछ तो रिलेशनशिप होगा जिसकी वजह से हम दो जनों को, दो चीजों को जोड़ सकते हैं, राइट? आ, ये दो शब्दों से जुड़ा है और ये दो शब्द ऐसा नहीं है कि ये ऑटोमेटिकली जुड़े हुए हैं, पर ये शब्द मैंने जोड़े हैं। ओके, the reason क्यों मैंने जोड़े हैं, क्योंकि आ, जब हम Psychic Abilities की बात करते हैं, आप सबने Psychic Abilities word सुना होगा, most of you are from healing world, right? So आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने साइकिक एबिलिटी सुना है और कितने लोग हैं जिन जो बोलेंगे कि नहीं हमने आज तक कभी सुना ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है क्या है। ऑफ कोर्स फिक्र मत करिए, मैं आपको एक्सप्लेन करने को नहीं बोलूंगी, आपको भी क्ला, आपको क्लास नहीं लेना है, क्लास मैं ही लूंगी। लेकिन अगर आपको पता है और आपको ऐसा लगता है कि आप कुछ बोल सकते हैं तो ज़रूर बोलिए। So if I am when I am asking you can always reply at that time, otherwise I will continue further. तो जैसे कि I think Pramod ji को तो पता है Psychic Abilities क्या है, है ना Pramod ji?
Yes ma'am.
Right. So psychic कैसा वर्ड लगता है? हिंदी का वर्ड लगता है, इंग्लिश का वर्ड लगता है? हिंदी में भी ऑफकोर्स साइकिक का वर्ड होगा, लेकिन अभी जब हम वर्ड साइकिक की बात कर रहे हैं तो कहाँ से आया होगा ये वर्ड, आपको क्या लगता है? बोलिए, थोड़ा थोड़ा तो कुछ तो बोलिए, कुछ गेस वर्क करिए।
ये वर्ड्स इंग्लिश का ही है।
हाँ,
इंग्लिश वर्ड वर्ड तो इंग्लिश का ही है।
सो ये ग्रीक वर्ड है psychic, means psychos. Okay, psychos is a word, उससे ये साइकिक वर्ड लिया गया है। ओके, तो जब हम साइकिक की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहली चीज क्या आती है कि साइकिक सेंस, राइट? मतलब हमारे सेंसेस से समथिंग रिलेटेड है, करेक्ट? और सेंस क्या होता है हमारे, वो हमें मालूम है कि हम देख रहे हैं तो वो एक सेंस है, सुन रहे हैं तो एक वो सेंस है, टेस्ट कर रहे हैं तो वो एक सेंस है, सूंघ रहे हैं तो वो एक सेंस है, राइट, करेक्ट और नो? टच कर रहे हैं तो उससे भी हमें एक सेंस है वो हमारा, राइट, करेक्ट और नॉट?
हमारी इंद्रियाँ हैं जिनसे कि हम अलग-अलग तरह की चीज़ों को महसूस कर सकते हैं, समझ सकते हैं, देख सकते हैं, राइट? करेक्ट। हमें आँखें दी हैं भगवान ने, जिससे हम देख पा रहे हैं, राइट? तो अगर हम ये सब चीज़ें हमारी नॉर्मल सेंस से देख पा रहे हैं तो फिर हम साइकिक एबिलिटी में क्या डेवलप करने आए हैं? क्योंकि ये तो एक नॉर्मल सेंस है जो हम सब में है, और बचपन से जैसे हम पैदा हुए हैं वैसे वैसे हम सब कुछ देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, अ, महसूस भी कर पा रहे हैं, टच भी कर पा रहे हैं, और साथ साथ स्मेल और स- ये भी कर पाते हैं, टेस्ट भी कर पाते हैं, right? So then that means that is something which we all are born with, that is something which belongs to all of us, right? Unless हम इन चीज़ों में हो सकता है we can be deaf, we can be dumb, we can be, I mean it's possible कि maybe your eyesight is not working, that वो पॉसिबिलिटी है, लेकिन otherwise if all these things are there, your you are a gifted person in normal sense, then in that case ये एबिलिटीज आपके पास हैं, राइट? बट फिर भी उसके बावजूद हम क्यों इतना, हमको ऐसा लगता है कि हम कुछ लोग ज़्यादा अच्छी तरह से सुन पाते हैं, कुछ लोग ज़्यादा अच्छी तरह से देख पाते हैं, कुछ लोग ज़्यादा अच्छी से सूंघ पाते हैं। सो इज इट कि उन्होंने कुछ ऐसा स्पेशल किया है कि वो ये सब चीज़ें कर पा रहे हैं और वो चीज़ें हमें नहीं पता है, राइट? आपको ऐसा लगता होगा ना, कई बार ऐसा होता है कि हमारे कुछ दोस्त हैं, हमारे कुछ लोग हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड सर्कल में हैं, या हम इवन हीलिंग के अंदर हम ये महसूस करते हैं, बट वहाँ पे क्या हम देख रहे हैं आँखें खोल के? क्या हम वो देखने की कोशिश कर रहे हैं जो कि एक नॉर्मल इंसान देख पाता है, या हम उसके बियॉन्ड देखने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ उससे आगे, कुछ उससे बेहतर, कुछ कुछ उससे इस जगह पे जो कि नॉर्मल आईसाइट से जहाँ तक हम नहीं पहुँच पाते हैं, राइट? मोस्ट ऑफ अस जितने भी यहाँ पे लोग हैं, काफी तक ऐसे लोग हैं जो हो सकता है आकाशिक रीडिंग करते होंगे, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि टैरो कार्ड रीडिंग करते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि मे बी रेकी ऑल्सो करते हैं, और उसके अंदर वो आसानी से मेडिकली इंट्यूटिवली बता पाते हैं कि कौन सी जगह पे क्या बीमारी है, क्या रोग है, क्या दर्द है, कहाँ पे कैसा हो रहा है, राइट?
So does is that something which is very apparent? क्या वो हमारे सामने वो चीज दिखाई दे रही है, या हम ऐसा देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं जो कि चीज सामने नहीं दिखती है, लेकिन हमारी दृष्टि, हमारी सोच, हमारे सुनने की कैपेबिलिटी जो नॉर्मल कैपेबिलिटी है उससे ज्यादा एक्सपोनेंटली वाइडन हो रही है, बेटर हो रही है, right? Correct? That's the reason वो हम चीजें देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं जो कि एक normal capacity of a person नहीं हो पा रही, राइट? सो एक हुआ कि एक तो आपका एक नॉर्मल कैपेसिटी है आपका, राइट, जो कि इटसेल्फ हर इंसान में सेम नहीं होती है। In spite of the fact that we may be born with them, in spite of the fact that we may have the same structure, the same physical uh, way how we look, जैसे हम लगते हैं, पर उसके बावजूद हमारे सब में कहीं ना कहीं भिन्नता है in terms of the utilization of these psychic abilities, right? और ये तो हम उससे आगे की बात कर रहे हैं जहां पे हम उनको यूटिलाइज कर रहे हैं, where we are going, expanding our consciousness, right? Correct? So that means those psychic term या psychic abilities जो है, अगर हम एक नॉर्मल टर्म के हिसाब से सोचें तो it is something which means of the mind, right? दिमाग। सो, इसका मतलब जिसके पास अच्छी साइकिक एबिलिटी है उसका दिमाग तेज होना चाहिए। That person is someone who has a higher intuition, higher power, and also something which is connected to the soul, where वो पर्सन किसी से भी कनेक्ट, क्योंकि कोई भी चीज को अगर आपको महसूस करना है, उस चीज को सुनना है या इवन समझना है, तो आपका उस चीज से कनेक्शन होना जरूरी है। अगर आप उससे कनेक्ट ही नहीं होते हो, आप आपका दिमाग कहीं और ही किसी दिशा में चल रहा है, तो क्या आप वो चीज को देख पाओगे?